नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। 135 दिन 3800 किलोमीटर पैदल चलने के बाद एक उसका लक्ष्य क्या था भारत जोड़ो यात्रा का, कांग्रेस पार्टी की, rahulgandhi की? डी पप्पूफिकेशन ऑफ rahulgandhi. क्या ये प्रोजेक्ट सफल हुआ? ये, ये सवाल जो है वो थोड़ा पृष्ठभूमि में चला गया था जब उनकी यात्रा 30 जनवरी को ख़त्म हुई उसके बाद। लेकिन संसद में दो दिनों में, मंगलवार और बुधवार को जो कुछ हुआ उससे फिर ये सवाल उभर कर सामने आ गया है। कांग्रेस पार्टी का लक्ष्य इस भारत जोड़ो यात्रा के जरिए सबसे बड़ा ये था कि rahulgandhi के साथ जो ये pappu की इमेज चिपक गई है उससे उनको मुक्त कराया जाए। उसके लिए तमाम तरह की कोशिशें की गईं, जिस तरह के लोगों को यात्रा में जोड़ा गया, मिलवाया गया। एक पूरा जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम है जो विमर्श बनाने में, विमर्श गढ़ने में सबसे ज़्यादा ताकतवर है आज भी, उसको जोड़ा गया कि उसकी सहायता से वो लेख लिखेंगे, वो टेलीविज़न चैनल्स पर जाकर बोलेंगे, वो उसके, उसके, उसके अलावा जो है लोगों के बीच में इस तरह की बहस होगी, चर्चा होगी कि। और आपने देखा होगा कि इन 135 दिनों में लगातार अखबारों में जो लेख आ रहे थे, जिस तरह की चर्चाएं हो रही थी टेलीविज़न चैनल्स पर, सब में एक बात पर एम्फेसाइज किया जाता था कि अब rahulgandhi की जो है इमेज pappu की नहीं रहेगी। रघुराम राजन, आरबीआई के पूर्व गवर्नर, दुनिया के बड़े अर्थशास्त्री, वो इंटरव्यू देते हैं, वो भी, उनको भी कहना पड़ता है कि नहीं, अब rahulgandhi तो pappu नहीं है, वो स्मार्ट लगते हैं मुझे। ऐसे ऐसे लोग जो पहले pappu नाम से भी चिढ़ते थे, उनको लगता था कि ये डेरोगेटरी शब्द है और इसका इस्तेमाल जो है बीजेपी का IT cell करता है, उसने ये, ये जो है, अ, नाम गढ़ा है, इसलिए इसका नाम नहीं लेना चाहिए। वो सब लोग चर्चा कर रहे हैं। पिछले 135 दिनों की यात्रा में जितनी बार pappu शब्द की चर्चा लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम, कांग्रेस का जो इकोसिस्टम है उससे हुई है, नाम लिया गया है, बीजेपी के लोगों ने उतनी बार नाम नहीं लिया है। लेकिन rahulgandhi ने पूरी यात्रा के दौरान जो किया, जिस तरह से उन्होंने मुद्दे उठाए, मैंने rahulgandhi को मार दिया है, ये rahulgandhi वो नहीं है, इसके जरिए वो संदेश यही देना चाहते थे। वो उन्होंने सीधे कहा नहीं, हालांकि शायद एक जगह कहा भी, वो जो pappu वाली मेरी इमेज थी वो मैंने ख़त्म कर दी है। लेकिन कोई माने तब ना, मानने के लिए ऐसा नहीं है कि कोई मानना चाहता नहीं। समस्या ये होती है कि बार-बार rahulgandhi ऐसा कुछ बोल देते हैं, ऐसा कुछ कर देते हैं कि उनकी वो छवि फिर से उभर कर लोगों के सामने आ जाती है। फिर से लोगों के मन में सवाल तैरने लगता है कि क्या rahulgandhi pappu की छवि से मुक्त हो चुके हैं। मंगलवार को लोकसभा में जब rahulgandhi बोले तो उनके पूरे इकोसिस्टम को, ये प्रधानमंत्री ने कहा कि पूरे इकोसिस्टम बिल्कुल गदगद था, लग रहा था कि क्या परफॉर्मेंस है। कांग्रेस के लोगों को लग रहा था कि rahulgandhi की पिछले 18 सालों में सबसे अच्छी पार्लियामेंट्री परफॉर्मेंस है। प्रधानमंत्री ने एक कविता के की कुछ पंक्तियों के जरिए कह, ये बताने की कोशिश भी की कि क्या इन लोगों के मन में चल रहा था। उन्होंने कहा, ये कह कह के हम दिल को बहला रहे हैं कि वो अब चल रहे हैं, वो अब आ रहे हैं। तो उनका कहने का कुल मतलब था कि वो इस उम्मीद में थे कांग्रेस के लोग कि rahulgandhi अब आ रहे हैं, चल चुके हैं, आ रहे हैं और पहुंचेंगे, लेकिन वो पहुंचे कहीं नहीं। देखिए, पूरी यात्रा के दौरान जिस तरह की उन्होंने बातें की, दिल्ली में उन्होंने अपने भाषण में जब यात्रा आई तो कहा कि मेरी यात्रा में गाय भी आई, भैंस भी आई, कुत्ता भी आया, सुअर भी आई, लेकिन किसी के खिलाफ हिंसा नहीं हुई। अब इस तरह का भाषण आपने दुनिया में किसी नेता से सुना है? दिल्ली में ही उन्होंने ये भी कहा, टी शर्ट पहने हुए थे, सर्दी का मौसम, दिसंबर का महीना, उन्होंने कहा मैंने सर्दी के डर को मार दिया है। आप लोग सर्दी से डरते हैं इसलिए आपको सर्दी लगती है, आप गर्म कपड़े पहनते हैं। तीन चार दिन बाद वो भी गर्म कपड़े में नज़र आए, तो जिस सर्दी के डर को मार दिया था वो तो फिर से ज़िंदा हो गया। तो इस तरह की अनर्गल बातें, महाभारत में द्रौपदी के स्वयंवर से अपनी भारत जोड़ो यात्रा की तुलना करना, यात्रा के दौरान जिस तरह की उन्होंने बातें कही, तपस्वी, पुजारी, कुल मिलाकर जो उनके कहने से जो ध्वनि निकल रही थी, जो बात समझ में आ रही थी कि उनको भारतीय संस्कृति की, सनातन संस्कृति की, हिंदू धर्म की, इस, इस देश की बहुलता जो है, इस देश की जो विविधता है, उसकी, उसकी कोई जानकारी नहीं है। उनको ट्यूटर किया जाता है और उनको सिखाया जाता है अंग्रेज़ी में, उनको बोलना पड़ता है हिंदी में, तो वहाँ एक डिस्कनेक्ट नज़र आता है। तो इसलिए वो उनकी उन pappu की छवि जो है वो कमज़ोर होने की बजाय और मजबूत हो जाती है। जब वो बिना समझे कही गई बात को अपनी ओर से पेश करने की कोशिश करते हैं, बिना उसका मर्म समझे, शब्दशः उसको, उसको उस रूप में बताने और दिखाने की कोशिश करते हैं, तब उनकी जो कमज़ोरी है वो उभर कर सामने आ जाती है कि उनको किसी चीज़ की जानकारी नहीं है, उनको किसी चीज़ की समझ नहीं है। उनकी समस्या क्या है? उनकी समस्या ये है कि वो कल्पना करते हैं कि ये मुद्दा जो है सबसे महत्वपूर्ण है, ये मुद्दा चलना चाहिए, ये मुद्दा चलेगा, और उस मुद्दे पर वो चल पड़ते हैं। पार्टी चल रही है कि नहीं चल रही है, लोग, लोग साथ हैं कि नहीं, लोगों से उसकी प्रतिध्वनि आ रही है कि नहीं कि ये मुद्दा अगर उठा रहे हैं तो उसका समर्थन मिलेगा, उसकी वजह से हमारा जनाधार बढ़ेगा, ये सब कंसिडरेशन नहीं है। मैंने कहा ये सही है तो यही सही है। वो एक, एक समय जो सीताराम केसरी जी के लिए चलता था कांग्रेस पार्टी में कि खाता न बही, जो केसरिया कहे वही सही, वही हाल rahulgandhi का, प्रवृत्ति वही है।
कि हमने जो कह दिया वही सही है। 2019 में राफेल पर इसी तरह से अड़े हुए थे, पूरी पार्टी खिलाफ थी, ये मुद्दा नहीं बनेगा, इस मुद्दे पर वोट नहीं मिलेगा, इस मुद्दे से मोदी का नुकसान नहीं होगा, लेकिन वो लगे हुए थे, रुके नहीं। संसद में मंगलवार को ये दिखाई दिया जब उन्होंने अडानी पर बोला। संसद में बहस हो रही थी राष्ट्रपति के अभिभाषण के धन्यवाद प्रस्ताव पर, लेकिन उन-, उन्होंने पूरा जो लगभग 40 मिनट बोले, पूरा अडानी पर बोले और उनको लगा कि बस उन्होंने ये मुद्दा बना दिया है, 2024 लोकसभा चुनाव का एजेंडा तय हो चुका है और इसी मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी लड़ेगी और पूरे विपक्ष को उनका साथ देना पड़ेगा। अब उनसे कोई पूछे कि अ-, अगर आप जो अपने भाषण में बोल रहे हैं कि डिफेंस में अडानी का आना, उनकी कंपनियों का आना नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है, ये पार्लियामेंट के फ्लोर पर बोला है। अगर ये थ्रेट है तो आपकी पार्टी के शासन वाली राज्य सरकारों ने अभी तक अडानी के साथ जो भी कॉन्ट्रैक्ट है उसको रद्द क्यों नहीं किया? दूसरी बात, केवल आप कह रहे हैं इसलिए सब लोग मान लेंगे, ऐसा कैसे हो सकता है? कुल मिलाकर rahulgandhi के साथ समस्या ये है कि उनके साथी, उनके सलाहकार, उनके स्ट्रेटजिस्ट जितनी उनकी छवि बदलने की कोशिश करते हैं, पुरानी छवि यानी pappu वाली छवि, उतना ही उस छवि को और मजबूत करते जाते हैं। उसके बाद जो हुआ अगले दिन बुधवार को दो घटनाएं हुई। एक, उनके लोकसभा के भाषण के बहुत सारे अंश निकाल दिए गए। अब ये किसी भी पार्लियामेंटेरियन के लिए ये बड़े अपमान की बात होती है, यानी उसने ऐसी बातें ज़्यादा बोली जो संसद की कार्यवाही में शामिल होने लायक नहीं थी, इसलिए स्पीकर ने निकाल दिया। हालांकि जयराम रमेश ने कहा कि ये करके भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक तरह से जनतंत्र को दफना दिया है। अब इस तरह की बातें कहने से तो वास्तविकता बदलने वाली नहीं है, लेकिन इतने तक रुक गया होता तब भी शायद उतना नुकसान न होता। नुकसान हुआ बुधवार को जब प्रधानमंत्री बोले 85 मिनट में डी पप्पूफिकेशन के पूरे प्रोजेक्ट को उन्होंने ध्वस्त कर दिया। नाम नहीं लिया rahulgandhi का, नाम नहीं लिया अडानी का, नाम नहीं लिया कि किसी और कांग्रेसी नेता का, लेकिन चुन चुन कर जो बातें कही, जिस तरह से बोला, उन्होंने कहा झूठ के सामने, मतलब rahulgandhi ने जो कुछ बोला वो झूठ था, ये कहे बिना उन्होंने ये कह दिया, ये संदेश दे दिया और कहा कि लोगों के भरोसे का रक्षा कवच है उनके पास, यानी जो rahulgandhi कह रहे हैं उस पर वो भरोसा नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि जो इक्यासी करोड़ लोग जिनको मुफ्त राशन मिला, क्या वो इस झूठ पर भरोसा करेंगे? उसके अलावा और योजनाओं का जिक्र किया और और वर्गों का जिक्र किया, कहा कि क्या ये लोग जो है वो इस झूठ पर भरोसा करेंगे? उसके बाद प्रधानमंत्री के भाषण के बाद rahulgandhi से मीडिया ने सवाल पूछा कि उनकी क्या प्रतिक्रिया है। उस समय सदन में मौजूद थे rahulgandhi और उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो बता रही थी कि एक पराजित नेता की तरह नज़र आ रहे थे। उन्होंने कहा कि कम से कम जो है जांच का आश्वासन तो दे देते, जांच की बात तो कह देते। तो मतलब अपेक्षा का स्तर इतना नीचे आ गया है। उनको उम्मीद थी कि उन्होंने जो है तूफान खड़ा कर दिया है, अब भारतीय जनता पार्टी और मोदी की सरकार जो है हिल जाएगी और वो डरी हुई होगी। प्रधानमंत्री ने उनके भाषण के एक शब्द का भी जिक्र न करके बता दिया कि उनकी बातें बिल्कुल महत्वहीन थीं, उनका कोई मतलब नहीं था। यानी pappu की छवि से निकालने की rahulgandhi को जो छटपटाहट थी कांग्रेस पार्टी की, वो अभी बदस्तूर जारी है। उसको बदलने के लिए स्ट्रेटजी की ज़रूरत नहीं है, उसको बदलने के लिए ये, ये इमेज मेकओवर करने वालों की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए ज़रूरत है rahulgandhi को अपना स्वभाव बदलने की, अपनी समझ बदलने की, अपनी सोच बदलने की। जब तक ये बुनियादी बदलाव नहीं होते तब तक rahulgandhi को pappu की छवि से मुक्ति नहीं मिलने वाली है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।